Okay, so hello traders and investors, आज हम लोग बात करने वाले हैं teji mandi app के बारे में। तो teji mandi app क्या है, देखो जो भी इंडियन स्टॉक मार्केट है जैसे निफ्टी 50 इंडेक्स, तो आप लोगों को कहाँ में कैसे इन्वेस्ट करना है एक एडवाइजरी है जो भी teji mandi app है। ऐसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स निकल के आ रही हैं, जैसे यूनिवेस्ट हो गया, लिक्विड हो गया, जो क्या करते हैं ऐसे प्लेटफॉर्म्स आपके बिहाफ में इन्वेस्ट करके देते हैं जो भी इंडियन स्टॉक मार्केट है, और वहाँ से थोड़ा रिटर्न आपके लिए जनरेट करते हैं। उसके बदले आप इनको एक प्रीमियम कुछ पैसे पे करते हो। तो यही सारा है इनका बिजनेस प्लान और यही इनका काम है। ये आप लोगों को इन्वेस्टमेंट की एडवाइजरी देते हैं और जो भी आप लोगों को इन्वेस्टमेंट की एडवाइस देते हैं वो एक्सपर्ट माने जाते हैं इस फील्ड के, और ये सारे जो है सेबी रजिस्टर्ड है। अभी आप लोग पूछोगे ये सेबी रजिस्टर्ड क्या है, अभी आती है सेफ और नॉट. तो teji mandi देखो 100% सेफ है क्योंकि ये सेबी रजिस्टर्ड है, ठीक है। तो सेबी रजिस्टर्ड होने से क्या होता है, आप लोग को एडवाइजरी देने का इनके पास लाइसेंस आ जाता है एक तरीके से, और इनकी जो एक्सपर्टीज़ है इस फील्ड में वो भी एक्सपर्टीज़ आप लोगों को मिलती है। बाकी यहाँ में मैं अगर ब्रांड के बारे में बताऊँ teji mandi, तो यहाँ में देखो ये एक SEBI registered subsidiary of Motilal Oswal financial service. तो आप लोग सुना होगा कहीं ना कहीं मोतीलाल ओसवाल का नाम। तो ये थोड़ा सा ब्रांड भी अच्छा है, आप लोग कह सकते हो। इनके जो भी कुछ रुको नीचे यहाँ में देखो बोर्ड डायरेक्टर जो है कुछ मोतीलाल ओसवाल की जो को फाउंडर है वो भी है बोर्ड डायरेक्टर। तो यहाँ में मान सकते हो कि प्लेटफॉर्म अच्छा खासा ब्रांड है और अच्छा खासा ये आप लोगों को वैल्यू प्रोवाइड कर सकता है। तो अभी बात करते हैं teji mandi के जो भी इन्वेस्टमेंट प्लान्स हैं उनके बारे में। सेफ्टी की बात हो गई और आप लोगों को पता चल गया teji mandi app क्या है, कैसे काम करता है। अभी सिंपल सा हम लोग स्टार्ट करते हैं। teji mandi app में जैसे हम लोग जाएंगे, हम लोग को दो मोस्ट पॉपुलर प्लान्स देखने को मिल जाती है जहाँ में हम लोग को इन्वेस्टमेंट करनी है। बैकग्राउंड नॉइज़ को इग्नोर करना, तभी आप लोग पूरा नॉलेज ले पाओगे। तो यहाँ में स्टार्ट करते हैं सबसे पहले teji mandi multiplier से, जो कि एक इन्वेस्टमेंट प्लान है। ये मल्टीप्लायर क्या है इसके बारे में मैं आप लोगों को बताता हूँ सिंपल भाषा में। तो लोडिंग हो चुका है। यहाँ में देखो मल्टीप्लायर, यहाँ में नीचे लिखा है concentrated portfolio of fundamentally strong small and mid cap stocks that are likely to show potential growth. तो ये क्या है, मल्टीप्लायर में आप लोगों को जो भी स्मॉल कैप और मिड कैप के स्टॉक्स होते हैं उनमें पैसे इन्वेस्ट करते हैं और ये आपके लिए रिटर्न जनरेट करते हैं। ये उनका काम है, बस आप लोगों को यहाँ में इन्वेस्ट करना है। इन्वेस्ट करने से पहले आप लोगों को यहाँ का प्रीमियम प्लान लेना होगा, जो कि देख सकते हो सब्सक्रिप्शन फीस क्या है, 1 मंथ का 300 है, तो 12 मंथ्स का आप लोगों को सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा, तभी आप लोग इसमें इन्वेस्ट कर पाओगे। तो उसका होगा 3 12 3600 1 ईयर का सब्सक्रिप्शन इसका है। और इसका जो रिटर्न देखोगे वो बहुत ही अच्छा है। 2 ईयर का अगर देखोगे कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट तो 51% है, मतलब 1 ईयर में आप लोग को एवरेज रिटर्न 25 से 25.5% का रिटर्न मिल जाता है। लेकिन यहाँ में मिनिमम इन्वेस्टमेंट आप लोगों को पता होना चाहिए कि कितना है। तो मिनिमम इन्वेस्टमेंट जो है वो 33,764 है। इतना आप लोगों को इन्वेस्ट करना होगा, नहीं तो इस फंड में आप लोग इन्वेस्ट नहीं कर पाओगे। तो अभी के लिए हम लोगों को पता चल गया मिनिमम इन्वेस्टमेंट क्या है, रिटर्न क्या है, सब्सक्रिप्शन प्रीमियम का फीस कितना है। अभी मैं आप लोगों को इसका थोड़ा एनालिसिस नीचे दिखाऊंगा, ठीक है। यहाँ में उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, ये जो भी मल्टीप्लायर है ये थोड़ा सा स्लाइटली हायर रिस्कियर है as compare to other plans, क्योंकि इसमें क्या होता है स्मॉल कैप और मिड कैप के स्टॉक्स होते हैं, तो थोड़ा सा रिस्क आप लोगों का हायर होगा, ठीक है, as compare to other plans. इसका अगर हम लोग कंपैरिजन करें 2021 से ये जब से शुरू हुआ है तब से ये जो मल्टीप्लायर है तेजी मंदी का, इसके साथ कंपेयर किया है हमारा जो निफ्टी 50 है इंडेक्स। निफ्टी 50 क्या है, देखो जो भी 50 कंपनीज है इंडिया के top notch, Reliance, SBI, HDFC, तो वो सारे मिलके जितना रिटर्न देते हैं उसके साथ कंपैरिजन यहाँ में ये लोगों ने चार्ट पोस्ट किया है, जिसको आप लोग आराम से एनालिसिस कर सकते हो कि जो तेजी मंदी का मल्टीप्लायर है उसने कंपैरिजनली बहुत ज़्यादा रिटर्न जनरेट करके दिया है। तो यहाँ से कंपैरिजन में हम लोग को पता चलता है कि ये फंड अभी तक तो परफॉर्मेंस अच्छा हम लोगों को दे रहा है। फिर नीचे अगर आप लोग देखोगे इनके जो पास्ट के विनर्स हैं वो देख सकते हो, बैंक ऑफ बड़ौदा 127% रिटर्न बुक किया है। फिर बहुत सारे स्टॉक्स इन लोगों ने शो किया है जो इनके बेस्ट परफॉर्मेंस दिया है। बाकी इसमें अगर आप लोग स्टॉक्स एंड वेटेज देखोगे, इसके लिए आप लोगों को प्रीमियम लेना पड़ेगा, तभी आप लोगों को दिखेगा कि इन लोगों ने कौन से कौन से स्टॉक्स में पैसे इन्वेस्ट करके रखा है। तो प्लान के बारे में आप लोगों को पूरा का पूरा समझ में आ गया कहाँ में इन्वेस्ट करते हैं, लास्ट कुछ ईयर्स से कितना ज़्यादा रिटर्न ये लोग जनरेट कर रहे हैं, तो सारी चीज़ें हम लोगों को पता चल गई। बाकी इन्वेस्ट करना ना करना आपके ऊपर निर्भर करता है। उससे पहले जो रिस्क होता है उसको जान लो, क्योंकि यहाँ में थोड़ा सा रिस्क स्लाइटली हायर होगा, लेकिन रिटर्न जो होगा वो भी आप लोगों को हायर मिलेगा। सो व्यूअर्स, हमें और एक प्लान है जिसका नाम है teji mandi flagship. तो इसके बारे में मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। सिंपल सी चीज़ है, इसमें रिस्क आप लोगों का बहुत ही कम होगा, क्योंकि इसमें जो भी स्टॉक्स हैं वो तीन जगह में इन्वेस्ट किए जाते हैं। मल्टी कैप पोर्टफोलियो, तो इसका मतलब क्या है, जो भी लार्ज कैप के स्टॉक्स हैं, मिड कैप के, स्मॉल कैप के, तीन जगह में डाइवर्सिफाई हो जाता है आपका पैसा। तो रिस्क यहाँ में बहुत ही कम हो जाता है और जो रिटर्न होता है वो भी कम हो जाता है। यहाँ में देख सकते हो 3 इयर्स में 45% का रिटर्न है, मतलब 1 मंथ का जो एवरेज है 15% का रिटर्न आप लोगों को इस फंड में मिलेगा। मैं बोलूँगा जिनको भी ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है उनके लिए ये फंड बेस्ट है। Year on year basis compoundedly आप लोगों को 15% का रिटर्न यहाँ में मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ में कंपैरिजन भी हम लोग नीचे जाके देख सकते हैं, जो निफ्टी 50 से इसने ज़्यादा ही रिटर्न निकाल के दिया है। तो मुझे लगता है ये बेस्ट है जिनको भी रिस्क बहुत ही कम लेना है। यहाँ में इनके अगर पास्ट विनर्स देखेंगे तो देख सकते हो स्टॉक्स जो भी बेस्ट परफॉर्मेंस निकाल के दिए हैं अब तक। NTPC returns देख सकते हो, तो DLF 147% return इन लोगों ने बुक किया है। फिर SBI का भी हमें देखे रखा है जो भी विनर्स है।
तो ओवरऑल हम लोगों ने एनालिसिस कर ली, यहाँ में इन लोगों ने बहुत ही अच्छा चार्ट दे के रखा है परफॉर्मेंस का, ठीक है। बाकी स्टॉक्स एंड वेटेज हम लोग देख नहीं सकते, इसके लिए प्रीमियम लेना पड़ेगा कि कहाँ में इन्वेस्ट किया है। बाकी यहाँ में देख सकते हो थोड़ा सा एनालिसिस इन लोगों ने लिख के रखा है। This all weather multi cap portfolio contains 15 to 20 stocks from Nifty 500। मतलब मैंने कहा था ना small cap, mid cap, large cap सारे होंगे। तो यहाँ में the portfolio is usually rebalance every month, जो भी होता है उसको एवरी मंथ रीबैलेंस किया जाता है क्वांटिटी के हिसाब से। फिर the portfolio is suitable for investors with a low medium risk appetite. समझ में आ गई ना? तो रिस्क एपिटाइट आप लोगों को समझनी पड़ेगी इन प्लान्स में। इसके पहले जो था मल्टीप्लायर, उसमें रिस्क प्रोफाइल ज़्यादा था, ठीक है, और इसमें आप लोगों का रिस्क बहुत ही कम है और रिटर्न भी यहाँ में कम मिलेगा। तो ये सारा वीडियो था यहाँ में जो दो प्लान्स थे जो प्लान्स थे आप लोगों का teji mandi का, वो मैंने आप लोगों को डिस्क्राइब कर दिया इन सिंपल वर्ड्स। तो ये दोनों प्लान्स हैं, इनमें दोनों में रिस्क प्रोफाइल अलग है, आप लोग अपने हिसाब से जा सकते हो जो भी आपका रिस्क प्रोफाइल है। अगर हायर रिस्क लेना चाहते हैं तो teji mandi multiplier बेस्ट है, और लोअर रिस्क लोअर रिटर्न के लिए teji mandi flagship यहाँ में बेस्ट निकाल के देगा। लेकिन इनके साथ और एक फंड ऐड हुआ है जो प्लान है इन्वेस्टमेंट, वो मैं मोबाइल डिवाइस में दिखाऊंगा क्योंकि वेबसाइट में अपडेट नहीं हुआ है। तो यही सारे प्लान्स थे। I hope ये बेस्ट वीडियो लगी आप लोगों को यूट्यूब में।
सो ट्रेडर, जो प्लान की बात हम कर रहे थे teji mandi Edge, इसके बारे में हम लोग स्टार्ट करते हैं। ये बहुत ही नया है तो वेबसाइट में आया नहीं है, बस मोबाइल ऐप में आप लोगों को दिख जाएगा। इसका मंथली प्रीमियम 199 का है और इसमें आप लोग अगर एक्यूरेसी की बात करोगे तो इसका कोई भी कंपेरिजन चार्ट नहीं मिलेगा रिटर्न का, क्योंकि ये नया नया आया है। तो इसमें 3 to 6 months के लिए आपका जो इन्वेस्टमेंट है वो लॉक होने वाला है। और जो मार्केट कैप एलोकेशन मतलब जो पैसे हैं वो लार्ज कैप में 37% जाएंगे और जो मिड कैप है उसमें 62% जाएंगे। तो आप रिस्क फैक्टर मान सकते हो कि low and medium risk factor रहेगा और इसका रिटर्न भी आप लोगों को मिड लेवल का ही मिलने वाला है, ठीक है, सिंपल सी बात है। और यहाँ में आप लोग सिंपल सा यहाँ में पेमेंट कर सकते हो टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करने के बाद, जो कि आप लोग कर लोगे। और यहाँ से आप लोग सिंपल सा पेमेंट करके इसको अनलॉक कर सकते हो। तो अनलॉक करने के बाद मिनिमम इन्वेस्टमेंट आप लोग देख सकते हो 8000 का है और इन्वेस्टमेंट हॉरिजन देख सकते हो मिनिमम 3 मंथ के लिए इन्वेस्टमेंट होगा। तो लॉक इन पीरियड आप लोग को देखना है। बस ये दोनों चीज़ें देखने के बाद आप लोग को रिस्क फैक्टर देखना है कि लार्ज कैप में कितना एलोकेशन है 37% और मिड कैप में 62%। तो जो भी रिस्क फैक्टर आपके लिए सूटेबल है उसके साथ आप लोग सिंपल सा जा सकते हो। तो तीनों प्लान्स के बारे में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया और यही सारा वीडियो था। कोई भी डाउट है नीचे कॉमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो और बस यही सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग कमेंट सेक्शन में, तब तक के लिए बाय बाय।